Welcome to next exam. आज है 2 अप्रैल 2023 और 2 अप्रैल 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे मैं आपके साथ डिस्कस करूँगा और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊँगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूँगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारी पीडीएफ एक साथ मिल जाएँगी और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में आरबीआई का स्थापना दिवस कब मनाया गया है? तो अभी 1 अप्रैल को आरबीआई का स्थापना दिवस मनाया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में 1 अप्रैल 1935 को आरबीआई की स्थापना हुई थी, इसीलिए हर साल 1 अप्रैल को आरबीआई का स्थापना दिवस मनाया जाता है। आरबीआई अधिनियम 1934 के प्रावधानों के अनुसार आरबीआई की स्थापना हुई थी। जब इसकी स्थापना हुई तो उस टाइम इसका सेंट्रल कार्यालय कलकत्ता में बनाया गया, यानी कि जो इसका मुख्यालय था स्थापना के टाइम पे कलकत्ता में बनाया गया। बाद में इसे 1937 में मुंबई शिफ्ट किया गया। तो अब आरबीआई का हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और आरबीआई के प्रेजेंट टाइम पे गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। और शक्तिकांत दास आरबीआई के 25वें नंबर के गवर्नर हैं। अच्छा, हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिश पर आरबीआई की स्थापना हुई थी। यह भी क्वेश्चन बन जाता है कि किस कमीशन की सिफारिश पर आरबीआई की स्थापना हुई? तो हिल्टन यंग कमीशन की सिफारिश पर आरबीआई की स्थापना हुई। इतना आपको आरबीआई के बारे में याद रखना है। अच्छा, आज की इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश कौन बने हैं? तो अभी justice Ramesh Sinha Chhattisgarh high court के नए मुख्य न्यायाधीश बने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं जस्टिस रमेश सिन्हा और यही छत्तीसगढ़ हाई कोर्ट के नए मुख्य न्यायाधीश बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में तुर्की की मंजूरी के बाद कौन सा देश नाटो का 31वां सदस्य बना है? तो अभी टर्की की मंजूरी के बाद फिनलैंड नाटो का 31वां सदस्य बना। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब फिनलैंड, तो ये है मैप में फिनलैंड। फिनलैंड की कैपिटल क्या है? हेलसिंकी। फिनलैंड की करेंसी क्या है? यूरो। और फिनलैंड के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? सन्ना मारिन। कौन है? सन्ना मारिन। अब ये नाटो का 31वां सदस्य बना है। तो नाटो, नाटो की फुल फॉर्म क्या है? North Atlantic Treaty Organisation.
इसकी स्थापना कब हुई? 1949 में। नाटो की स्थापना 1949 में हुई। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ब्रसेल्स में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे सेक्रेटरी जनरल कौन है? जेंस स्टोल्टेनबर्ग। कौन है? Jens Stoltenberg. Next question है, हिताची पेमेंट सर्विसेज ने किसे एमडी के रूप में नियुक्त किया है? तो हिताची पेमेंट सर्विसेज इसने अभी सुमिल बिकमसे को अपने एमडी के रूप में अपॉइंट किया। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं सुमिल बिकमसे, इनको अभी हिताची पेमेंट सर्विसेज ने अपने एमडी के रूप में अपॉइंट किया। अच्छा, अभी एक्सिस सिक्योरिटीज का नया MD and CEO Pranav Haridasan को नियुक्त किया गया। एनडीटीवी ने यूके सिन्हा को गैर कार्यकारी अध्यक्ष नियुक्त किया। कॉटन कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया के सीएमडी के रूप में ललित कुमार गुप्ता को नियुक्त किया गया। ताजिकिस्तान में संयुक्त राष्ट्र के रेजिडेंट कोऑर्डिनेटर के रूप में के आर पार्वती को नियुक्त किया गया और बीपीसीएल का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक जे कृष्ण कुमार को नियुक्त किया गया है। अच्छा, टीसीएस का सीईओ के कृतिवासन को नियुक्त किया गया और हनीवेल ने सीईओ के रूप में बिमल कपूर को अपॉइंट किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक अप्रैल को किस राज्य का स्थापना दिवस मनाया गया है? तो मैं आपको हर बार बताता हूं, एक अप्रैल को उड़ीसा का स्थापना दिवस मनाया जाता है। इसे उत्कल दिवस भी कहते हैं। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है, उड़ीसा दिवस या उत्कल दिवस ये एक अप्रैल को मनाया जाता है। अब उड़ीसा, तो ये है मैप में उड़ीसा। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर। उड़ीसा के चीफ मिनिस्टर कौन है? नवीन पटनायक। और उड़ीसा के गवर्नर कौन है? गणेशी लाल। अच्छा, उड़ीसा में है व्हीलर द्वीप और व्हीलर द्वीप का नाम बदल के एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप रखा गया है। उड़ीसा सरकार द्वारा गंधमर्दन हिल रेंज को बायोडायवर्सिटी हेरिटेज साइट घोषित किया गया। उड़ीसा में 1300 साल पुराना बौद्ध स्तूप मिला है। उड़ीसा के तीन जिलों में सोने की खानें मिली हैं। भारत का पहला एग्री चैटबॉट अमा कृषाई उड़ीसा में लॉन्च किया गया और पंद्रह में हॉकी विश्व कप का उद्घाटन उड़ीसा के कटक में हुआ है। अच्छा, उड़ीसा में रसीकुलिया बीच है, गोल्डन बीच है। उड़ीसा में सुनाबेड़ा वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, कोठागढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, नलवन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, वैसीपल्ली वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, देवरीगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है, गहिर मठ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और उड़ीसा में चिल्का लेक है। ये भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की लेक है। उड़ीसा में लिंगराज टेम्पल है, कोणार्क टेम्पल है और जगन्नाथ टेम्पल है। इतना आपको उड़ीसा के बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओरिएंट इलेक्ट्रिक ने नए एमडी एंड सीईओ के रूप में किसे नियुक्त किया है? तो ओरिएंट इलेक्ट्रिक के नए एमडी एंड सीईओ के रूप में अभी राजन गुप्ता नियुक्त हुए हैं। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। ये हैं राजन गुप्ता, यही ओरिएंट इलेक्ट्रिक के नए एमडी एंड सीईओ अपॉइंट हुए हैं। अच्छा, पीएफआरडीए का अध्यक्ष दीपक मोहंती को नियुक्त किया गया। एलआईसी के प्रबंध निदेशक के रूप में तबलेश पांडे को प्रमोट किया गया।
टेक महिंद्रा ने मोहित जोशी को एमडी एंड सीईओ के रूप में अपॉइंट किया। से चेंजेस क्लाइमेट के भारत के राजदूत के रूप में श्रेया घोड़ावत को नियुक्त किया गया और एलआईसी का अंतरिम चेयरमैन सिद्धार्थ मोहंती को नियुक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में सीसीटीएनएस के क्रियान्वयन में किस राज्य की पुलिस प्रथम स्थान पर रही है? तो सीसीटीएनएस, पहले तो इसकी फुल फॉर्म आपको याद करनी है। सीसीटीएनएस इसकी फुल फॉर्म है crime and criminal tracking network and system. इसके क्रियान्वयन में हरियाणा पुलिस टॉप पर रही है। तो इस क्वेश्चन का से ऑप्शन सही है। अब हरियाणा, तो ये है मैप में हरियाणा। हरियाणा की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर कौन है? मनोहर लाल खट्टर। और हरियाणा के गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। अभी भारतीय रेलवे ने हरियाणा में 100 प्रतिशत रेल विद्युतीकरण हासिल किया है। उत्तर भारत का पहला परमाणु संयंत्र हरियाणा में बनेगा। गृह मंत्री अमित शाह ने हरियाणा की पुलिस को प्रेसिडेंट कलर्स अवार्ड से सम्मानित किया। और छत्तीसवें सूरजकुंड अंतर्राष्ट्रीय शिल्प मेले का उद्घाटन फरीदाबाद में हुआ। हरियाणा की टीम ने 48वें नेशनल जूनियर वॉलीबॉल चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सारा थॉमस का निधन हुआ है, वे कौन थी? तो सारा थॉमस ये एक उपन्यासकार थी और अभी 89 ईयर की एज में इनका निधन हुआ। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये थी सारा थॉमस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे लगातार दूसरे साल 2022 tree cities of the world के रूप में मान्यता दी गई? तो अभी मुंबई को लगातार दूसरे साल 2022 tree cities of the world के रूप में मान्यता दी गई। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नासा के मून टू मार्स प्रोग्राम के पहले प्रमुख के रूप में किसे नियुक्त किया गया? तो नासा का है मून टू मार्स प्रोग्राम, इसके पहले प्रमुख के रूप में अमित छत्री को अपॉइंट किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये हैं अमित छत्री और इन्हीं को नासा के मून टू मार्स प्रोग्राम के पहले प्रमुख के रूप में अपॉइंट किया गया है। अब नासा यानी कि national aeronautics and space administration, इसकी स्थापना कब हुई? 1958 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? वॉशिंगटन डीसी में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एडमिनिस्ट्रेटर कौन है? Bill Nelson. नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने पीटीसी इंडिया के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यभार संभाला है? तो अभी राजीव के मिश्रा ने पीटीसी इंडिया के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में कार्यभार संभाला। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं राजीव के मिश्रा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में डब्ल्यू एच ओ ने अजरबैजान और किस देश को मलेरिया मुक्त देश के रूप में प्रमाणित किया है? तो अभी डब्ल्यू एच ओ ने अजरबैजान और ताजिकिस्तान को मलेरिया मुक्त देश के रूप में प्रमाणित किया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। अब ताजिकिस्तान, तो ये है मैप में ताजिकिस्तान। ताजिकिस्तान की कैपिटल क्या है? दुशानबे। इसकी करेंसी क्या है? ताजिकिस्तानी सोमोनी। और इसके प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? इमोमली रहमान। कौन है? इमोमली रहमान। अच्छा, डब्ल्यू एच ओ यानी कि वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन, इसकी स्थापना कब हुई? 1948 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? जिनेवा में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे हेड कौन है? Tedros Adhanom Ghebreyesus. Next question है, ग्रीस में भारत के अगले राजदूत कौन नियुक्त हुए हैं? तो अभी रुद्रेंद्र टंडन ग्रीस में भारत के अगले राजदूत अपॉइंट हुए। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये हैं रुद्रेंद्र टंडन और यही ग्रीस में भारत के अगले राजदूत अपॉइंट हुए हैं। अब ग्रीस, तो ये है मैप में ग्रीस। ग्रीस की कैपिटल क्या है? एथेंस। ग्रीस की करेंसी क्या है? यूरो। और ग्रीस के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? के मिस्तोताकिस। कौन है? के मिस्तोताकिस। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में गृह मंत्री अमित शाह ने कहा सरदार वल्लभ भाई पटेल स्मारक का उद्घाटन किया है? तो हमारे गृह मंत्री हैं अमित शाह, इन्होंने अभी कर्नाटक में सरदार वल्लभ भाई पटेल स्मारक का उद्घाटन किया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। और कर्नाटक में ही इन्होंने 103 फीट ऊंचे तिरंगे को भी फहराया है। कर्नाटक में एक जगह है बीदर, यहाँ पे इन्होंने 103 फीट ऊंचे तिरंगे को फहराया। अब कर्नाटक, तो ये है मैप में कर्नाटक। कर्नाटक की कैपिटल क्या है? बेंगलोर। कर्नाटक के चीफ मिनिस्टर कौन है? बसवराज बोम्मई। और कर्नाटक की गवर्नर कौन है? थावर चंद्र गहलोत। अभी कर्नाटक ने चौवन साल बाद संतोष ट्रॉफी जीती। प्रधानमंत्री मोदी ने कर्नाटक में शिवमोगा हवाई अड्डे का उद्घाटन किया। ये कमल के आकार में बनाया गया है शिवमोगा हवाई अड्डा। कर्नाटक सरकार ने अमृत नगरोत्थान योजना की घोषणा की। कर्नाटक के मुख्यमंत्री ने 108 नम्मा क्लिनिक लॉन्च किए हैं। और कर्नाटक में एशिया का सबसे बड़ा हेलीकॉप्टर कारखाना खोला गया। अच्छा, कर्नाटक में बांदीपुर, अंसी, नगरहोल, बनरकट्टा और कुद्रेमुखा नेशनल पार्क हैं। ये कर्नाटक के इंपोर्टेंट नेशनल पार्क हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस पेमेंट बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए व्हाट्सएप बैंकिंग सेवा शुरू की है? तो अभी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक ने अपने ग्राहकों के लिए व्हाट्सएप बैंकिंग सेवा शुरू की। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक, इसकी स्थापना कब हुई? 2018 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे एमडी एंड सीईओ कौन है? जे वेंकट रमू। कौन है? जे वेंकट रमू। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने पथश्री रास्ताश्री परियोजना का शुभारंभ किया? तो पश्चिम बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी ने पथ श्री रास्ता श्री परियोजना का शुभारंभ किया। यानी कि इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूँगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया का तीसरा और भारत का दूसरा सबसे बड़ा क्रिकेट स्टेडियम कहाँ बनेगा? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज की इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज की इस वीडियो का टारगेट है चालीस हज़ार लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.